है डिना देवी भी आगई है मैं दिख्रहे हुआ आप लोगोगो si good evening good evening Pritir good evening by a कि हम कि हम आम हम मैं दिख रही हुना आपको ठीक है हाँ अब समझेंता राफ केसे करना है तो आपको स्क्रीन दिख रही है पर लोगों को स्क्रीन दिख और सुद्धी कि अचलिए आप लोगों को की तो सबसे पहले यही जानना होगा कि कि हम क्या पढ़ेंगे यहां कि पढ़ना है उसके बाद आगे बढ़ेंगे ना ठीक है तो पहले मैं आप लोगों को इसके बारे में बता दू डी ट्रिपल असबी का सिलेबस आप लोगों को पता है क्या पढ़ना है क्या नहीं पढ़ना है पहले ये बताईए ये देखिए मेरे हाथ में पेपर ही है डी ट्रिपल असबी देखें चलिए मैं आप लोगों को पहले कुछ चीजें बता देती हूं देखें फिर उसके बाद हम आगे बढ़ेंगे देखो अभी आप लोगों की क्लास अभी फिलहाल मैंने एक वीक के लिए तेड़ घंटे की रखी है बागर आगे वह क्लास टू आवर्स की ही होगी फिल आप आप से मान के चलिए हिस्ट्री आफ इंग्लिश लिट्रेचर के पार्ट से दिये जब शों से बोलें की व्यक्स आफश उफ शेक्सपियर टो वर्क्स ऑफ शेक्सपियर का मतलब के वल ये नहीं है ज depends लिग्श क्षएफ की पॉश मैं वही चीज बता रही वोक्स ओफ शेक्सपयर वैसे मैंने न पूरा यूट्यूब पर वीडियो बनाया इसका वह सोफ शेक्सपयर अगर वह कह रहे हैं तो वाग्स ओफ शेक्सपयर का मतलब यह है कि आपको उसमें पूरा शेक्सपयर की एज के बारे में बताया जाएगा यानि कि Shakespeare University Wits Con थे, Shakespeare ने Romantic Comedy का आइडिया किस से लिया और Shakespeare का Master Con माना जाता है, बलब जो भी Shakespeare के plays में, अच्छा Shakespeare का कौन सा play, वो कैचियो के Decameron से लिया गया है तो यह सब सिर्फ पढ़ होता है, जब आप history पढ़ते हो, और आप में से कितने लोग history पढ़ते हो, यह आपको भी पता है, कि अगर मैं आप से कह दू कि बढ़ लो जी, क्या कहते हैं, W.J. Long, या David Day, देखो David Day चीज तो खेर बहुत ऊपर की हो जाती है, लेकिन अगर मैं आप सो कोई भी history की किताब कह रहे हो, आप दो दिन पढ़ोगे, तीन दिन पढ़ोगे, फिर बिल्कुल नहीं पढ़ोगे, अच्छा ठीक है, फिर उसके बाद उन्होंने कह दिया, ठीक है, अब रोमेंटिक एज में उन्होंने यू कह दिया, देखो कितना बढ़िया उन्होंने इसलेबस दिया है, शैले, वट्सवाथ, कीट्स, एट्सेटरा, अब यह एट्सेटरा का मतलब होता, जो भी तुम मान लो, अब रोमेंटिक एज के बाद उन्होंने कह दिया, मॉडन एज, मॉडन इंडियन राइटिंग, इंडियन राइटिंग इंग्लिश, यह सब आप दिया, मैं प्सटराइट जाएगा, लेकिन, एक स्मार्ट स्ट्राइटाजी के साथ, अब स्मार्ट स्ट्राइटिकगी का क्या मतलब है, जैसे मैं आज आप लोगों के लिए स्टार्ट कर रही हूं, लिट्रेचर, आब आपके दो लेक्टेशर होगे, एक लिट्रेचर का ह पूछेंगे इसमें आपका चाहिए पेड़ागोजी वाले QUESTIONS हो वैसे इसमें जो PEPER हुए इनमें पेड़ागोजी के QUESTIONS इतने पूछे नहीं गए हैं तो आपके 20 मार्क्स का English का जो वैसे आता है English का वह वाला पार्ट सारी चीज जो है we will cover all the parts together सारी चीज जो है धीरे-धीरे करके हम लोग कवर करेंगे पेपर most probably इसका पहले ही वह आया था कि वह जनवरी में पेपर होने का है इसका हाँ टीचिंग में जो इसकी पेड़ागोजी वाला पार्ट है वह टीचिंग में सब चीज पाई जब है सिल्लेबस में तो सब कुछ करवाना पड़ेगा मैं करवांगी सारी चीज तो मैं जो में जो हुआ है और उसमें जो क्वेस्टेंस पूछे गये हैं उसमें चार क्वेस्टेंस से ही स्टार्ट कर लिया जाए अब जब मैं आपको एक जब करके धिर जहां आपको मजह भी आएका पढ़के भी जमें आपको जितना पड़ाओंगे को बहुत अच्छे शीचीज सम रहेगी मैं history of English literature में सारे writers detail में cover करवाऊंगी जो जो उनके works हैं और सारी चीज सब cover करवाऊंगी जिसे कि कोई भी चीज छूटे ना दूसरी चीज में आप लोगों को बताऊंगे आपके सारे notes जैसे आज हमारे जो इस में admission ले लिया है मैं थोड़ी देर में उनका batch बनाऊंगी और वो PDF जो आज मैं पढ़ाऊंगी वो उन्हें भेज दूंगी अभी उनके ऊपर है कि वो printout निकल वाएं या वो उसको जो है लिखें जैसा भी करने वैसे printout निकल वाले तो ज्यादा सही रहेगा तो मैं उनको यह PDF साथ के साथ आपको PDF भेजी जाएगी नहीं मैं आयूशी प्लीज डोंट टीच टेल मी की वाट शुड़ाई टीच और वाट शुड नौट मुझे बहुत अच्छे से पता है मुझे क्या पढ़ाना है और क्या नहीं पढ़ाना है ठीक है तो इसलिए मैं जो है मैं पढ कि मैं क्या हूं कैसी हूं क्या पढ़ाती हूं ठीक है तो मुझे जो है ना बहुत मुझे ओविसली यह चीज पता है डी ट्रिपल स्भी का पेपर जितनी बार हुआ है उसमें इतनी बार पेपर नहीं हुआ है लेको हमें उसी हिसाब से तैयारी करके चलनी पड़ेगी कि कही से कोई भी क्वेश्चन आये तो पूझे बेसिकली बात क्या है पूराने उससे कं मुझे जाते हैं मॉडनेई इज और इससे ज्यादा आते हैं ठीक है क्योंकि पुरानी एज सो सभी पढ़ते ही रहते हैं पढ़ते ही रहते हैं से सबसे ज़्यादा क्वेश्चन आते हैं वर्ल लिट्रेचर में से क्वेश्चन साते हैं तो मेरा परपस यही रहेगा कि मैं उल्टा चलूंगे जो पहला जब मैं जिस समय मैं शेक्सपीर स्टार्ट करूंगी मेरे साथ से आपको बुक्स खरीदने की जरूरत नहीं है क्यों कि आपको मन करें कि हमें खरीदनी हैं तो आप खरीद लो भाया लेकिन एक चीज मैं आपको बता रही हूं डी ट्रिपल अस बी की कोई भी एक पूरी मार्केट में ऐसे किताब अवेलेबल नहीं हैं और जो किताब हैं जिनमें यह कह रखा कि डी ट्रिपल असमें उपी टी सब्सक्राइब के लिए से यूपीटी जीटी पीजीटी के आती हैं ऐसी कोई किताब नहीं है पूरा मार्केट मैंने भी चान रखा है तो सारा जो है न अलग-अलग मैटीरियल जो है अब आप यह देखिए कि मेरी जो मैं आप आज से आपका जो हिस्ट्री वाला पार्ट स्टार्ट कर रही हूँ जो मैं रॉमेंटिक एज से स्टार्ट करूंगी आप लोग भी उसमें जो स्टार्ट पढ़ेंगे उसमें आपको यह मेरा खुद का तयार कराऊवा मेटिरियल है यह जो मैं आप लोगों को भेजूंगे ठीक है अब ग्रामर के लिए भी मैं आप ल चार तो question paper ही है क्या करोगे तो इतने तो मैं ही आप लोगों को दे दूँगी कि आप लोगों कर लोगे any other question तो अगर question हो तो बता और मैं ना उल्टा romantic age से start करूंगी romantic age के बाद में Victorian या modern age उसमें लूँगी उसके बाद मैं उल्टा मैं उल्टा ऐसे ही चलूँगी पहले मैं romantic age से लग ले रही हूं क्योंकि मैंने तीन पेपर analyze करें हैं तीनों paper में romantic age से चार-चार question पूछेगा है that's why मैंने सोचा romantic age से ही start करा जाए अभी मैंने कहा ना कि अभी तो इसी समय रहेगा और वैसे भी रिना मेरा schedule बहुत hectic है तो जो मेरे पास समय है उसी हिसाब से मैं उस time को adjust कर पाऊंगी किसी को किसी समय समय चाहिए किसी को किसी समय और वैसे भी यह जो classes ना यह live चलने के बाद थोड़ी देर बाद recorded format में डल जाती है तो आप अपनी सुविधानुसार उसे कभी भी उसको देख सकते तो आप आप देख लीजिए क्योंकि हम टाइमिंग्स जो है ना live classes में भी अगर हम offline की तरह टाइमिंग्स को देखेंगे तो नहीं हो पाएगा ना ऐसा नहीं हो सकता लाइफ classes को अगर आप उसमें कर भाएंगे तो आप देख लीजिए क्योंकि यह तो recorded उसमें भी जो है पड़ा तो इससे पहले भी मेरी classes चलती है सुबह भी मेरी classes चलती है और अगर मैं दोपहर में रखूंगी 11.30 बजे तो कभी किसी को स्कूल जाना है कुछ जाना है तो नहीं हो पाएगा लिटरी क्रिटिसेजम इसमें नहीं है इसमें उन्होंने लिटरी टर्म्स हैं वो करवाई जाएंगे लिटरी क्रिटिसेजम इसमें नहीं है और ऐसे भी लिटरी क्रिटिसेजम जो होता है वो अबट वह उसमें होता है वो PGT के पेपर में तो है इसमें न मैं एजिस यहनी की सार एजिस के बारे में उसके अलावा एजिस मेंुर। आते है । सł्तित पूरे कवर करवायाजैएंगे हब यही इसमें करवाया जाएगा लिटरेच्टर। एजिस प्लस राइटेश करताएंगे इसमें आपको इंडियन रैटिंग भी खराइजाएगी American भी है और World Literature भी है तो सारी चीज करवानी है भाई, टाइम बहुत लगता है तो ये उसमें है और इसके अलावा इसमें जो Literary Terms हैं, that will be covered ये सारी चीजें इसमें cover कराई जाएंगे कोई बात नहीं आपको कुछ भी नहीं आता है, आपकी सीखने की इच्छा है, मैं आपको सिखा दूँगे ठीक है, अगर आप सीखना चाहेंगे तो मैं आपको सिखा दूँगी Syllabus यही है, इसमें Syllabus मैं आप लोगों को बताई रही हूं Syllabus मैंने आपको ये चीज बताई Syllabus जो है, इसका TGT PGT का सेम है जो मैंने आपको बताया Literature में Syllabus में सेवल इतना दे रहा है Shakespeare and His Works 18th Century Writers and Their Works World Literature, Indian Writing and English यह Literature का है, Grammar में उन्होंने दे रहा है Essay Writing and उसमें के Questions और बाकी Modals, Tenses, Verbs वगरे के Questions तो यह उनका Syllabus है, उन्होंने Syllabus को खोल के नहीं दे रहा है, यह Syllabus दे रहा है, तो हम Syllabus में कोई भी Point जो है, वो छोड़ नहीं सकते आपको कुछ आए या ना आए, I will let you know मैं आपको समझा दो, तो अगर आप लोग तयार हैं, अब तो Copy Pen रेड़ी है आपका, तो बताईए तो मैं स्टार्ट करूँ Are you ready with your Copy and Pen? Ready? Ready? ठीक है, चले स्टार्ट करते हैं, देखिए सबसे पहले मैं आप लोगों को टाइम लाइन के बारे में बताती हूँ Timeline of Romantic Age Timeline का मतलब होता है, किस समय में क्या चीज हुई ठीक है, तो जैसे मैं लिख रही हूँ, वैसी आप लिख लीजे, हाला कि मेरे पास यह चीज सारी जो है, वो उस format में थी, मगर इस समय जो है, फिर दुबारा वो पेज खो जाएगा तो इसी लिए मैं आपको ऐसी ही जो है लिखुआ देते हूँ हुआ पूंब सीखी जाओिज़ लाओंदनी, को दोन्दार, पीज़ ूपस्टे लाओंग लाता है क्या जचिता है, भूब लाओंगर ुवड़ लाओ लाओंगर, क्भूवड़ लाओंगर, लाओंगर हाफंगर, लाओंगर है कलुजिग करने डाओे लाओे दो सकतिक, चाय करें हो आगे काल यहादे क King Yita काल शबस्यणोम, करना टे गहादे में मादा हूात, आठा हुमरी टेक यह थै ollut suspect और घगावे। कि लग आई ञिए लगाओार सेब लगाओार आई खागर। कि अजब उला चाल को कि अजबने लगाओ कि वह एंगा नाइब पार कि रहाओार। पहले आप लोग यहां तक लिख लीजे यहां तक लिख लीजिए जब लिख लेंगे तो मुझे बता दीजेगा जब लिख लें तो डन बता दीजेगा ठीक है डन हो गया ठीक है और लेंगे लेंगे तो से इंगे टोग्ता मुझे लिख लीक है जब लेंगे बता दीक है खएफ लेंगे दीक है क्छूँ स्कूल अघसे लगनेा हैं पिल में आड़ ऊटीश भी और लुताँ खिकारबों आो में पड़ रगिंग है कर दो कि अज़ रादा कर दो दो अज़ पर अज़ता है अब इस्क्रीन चेंज कर दूँगी इस्क्रीन चेंज कर दूँगी एक एक करके समझाऊंगी ना स्क्रीन चेंज कर दूँगी लिख लो पहले जब यहां तक लिख लो तो मुझे बता देना अब एक एक करके मैं आप लोगों को समझाना शुरू करती हूँ ठीक है फिर उससे आपके सारे और कॉंसेट्स क्लियर होंगे ठीक है स्टार्ट करें देखो अब पहले आप लोग यहां से देखो चलो बात करते हैं यह जितने में लिखे हैं पहले मैं आपको न पॉइंट बारे में बता देते हूं फिर हम लोग और बढ़ेंगे को स्टार्ट करते हैं आपको पता है कि इंग्लैंड में फ्रेंच रेविलुशन के आने का कारण किया था इंग्लैंड में फ्रेंच रेविलुशन का क्या प्रभाव पड़ा यह मैं आपको सबसे पहले बताती हूं देखो हुआ यह कि फ्रांस जो है वो बहुत ज़्यादा लुई 16 के समय फ्रांस का एक राजा था जिसका नाम था लुई 16 ठीकर रुई 16 जो राजा था यह सारा चीज नोट्स में भी दिखानगी मैं आपको फ्रांस का एक राजा था लुई 16 बहुत जादा लोगों पर अत्याचार करता था लोग जो है न उसके अत्याचार से परिशान होने लगे थे और लोगों के अंदर revolution के seeds जो है वो भरने लगे थे तो उस revolution की शुरुवाद जो है वो French revolution जिसे कहा जाता है जिसमें Louis 16 को उखाड कर फेंक दिया गया लोई लोगों के एक लोगों कि बहुत हो गई राजा की जो है राजा जो अपना बहुत ज्यादा हम पर अत्याचार कर रहा है बहुत हुआ अब हम राजा को हटाएंगे और अपने में से कुसी को चुनेंगे तो उन्हों ने एक नारा दिया equality fraternity and liberty उन्हें लगा वाकई में अगर हम राजा को हटा देंगे तो शायद हम जो हैं हम में से जो कुई राजा बनेगा वो जनता की सुनेगा अगर ऐसा होता थोड़ी है तो 1789 में यह फ्रेंच revolution शुरू हुआ फ्रांस में कौन से राजा को हटाने के लिए लुई 16 को और 1793 तक यह चला राजा को फाइनली हटा दिया गया अब 1789 में आप खुद यह देखे कि 1789 का जो यह फ्रेंच revolution था ना इसका effect के वल इंग्लैंड पर ही नहीं रहा फ्रांस पर ही नहीं रहा इंग्लैंड पर भी पढ़ा जो इंग्लैंड के नए नए उभरते वो राइटर्स थे उन्होंने कहा कि वाकई में फ्रेंच रेविलियूशन पूरी रूडियों को बंधनよ को तोड़ता हूआ है तो हमें भी जो ना इन रूडियों बंधनों को तोड़ना होगा अब आप सोच रहोंगे इंग्लेंड में कौन सी रूडियां और बंधन थे रोमेंटिक एज से जस्ट पहले जो एज थी वो थी नियो क्लासिकल एज यानि कि नई क्लासिकल एज जिसमें पोप जिसका रिप्रेजेंटेटिव पोएट था और जो यह नियो क्लासिकल एज थी न यह बड़े ही जिसे कहना चाहिए शो आफ करने वाले पोएट्स थे यह मानते थे भाई कविता का कंटेंट कुछ भी हो सजावट बहुत बढ़िया होनी चाहिए यानि कि यह शो आफ पर यकीन करने वाले पोएट्स थे तो जो शुरुवात के फ्रांस यह जो पोएट्स थे वर्ट्स वर्ट विलियम ब्लेक इन्होंने कहा हम ना इनको नहीं मानेंगे हमें इन कन्वेंशन को तोड़ना है हम तो साधारन चीज के बारे में लिखेंगे रूडियों को तोड़ेंगे तो यह जो फ्रेंच रेविल्यूशन के विद्रो का प्रभाव रोमेंटिक एज में पढ़ा राइटर्स की राइटिंग्स पे अब विलियम वर्ट्स वर्ट तब बिल्कुल नए- वहां की एक लड़की से वह बहुत प्रभावित हुए एनट है ना और उनसे उनका अफेर भी हुआ अब उनको वह वह फ्रेंच रेविल्यूशन से इतने प्रभावित हुए कि उन्होंने बहुत फेमस लाइन्स लिखी ब्लिस वाज इट दान तो बी अलाइव पट तो बी यंग इस हैवन वर्ट्सवत ने यह कहा कि हमें ना हमें भी मुक्ती चाहिए वर्ट्सवत ने वहां से फ्रांस से वापस आके डिस्क्रिप्टिव स्केचेज लिखी 1793 में जिसमें उन्होंने अपने यह सारे यात्रा वृतांत जो हैं वो बताए अब इसमें आप यह देख सॉंग्स ओफ इनोसेंस अभी आई 1789 में इसमें उन्होंने बताया कि वाकई में जो मासूम लोग हैं जो बहुत ही गरीब हैं उनको धरती आखिर में मिलेगी तो चुकि फ्रेंच रेविलुशन का प्रभाव था तो फ्रेंच रेविलुशन के प्रभाव से प्रभावित हो कर उन्होंने लिखी सॉंग्स ओ इनोसेंस इसके बाद आपको पता है यहां तक तो यह दो पॉइंट्स हुए अब यह तीसरा पॉइंट हम डिसकस करते हैं यह एक-एक चीज नोट्स में डिटेल में अच्छे से लिखी विया अब 1792 की बात करते हैं 1792 में एक किताब आई ना वो फेमिनिजम पर लिखी वी पहली किताब है हाला कि फेमिनिजम तो बहुत बात में आया लेकिन यह फेमिनिजम पर लिखी यानि कि करांती के बीज लोगों के अंदर बो दिये गए थे लोगों के अंदर यह बीज आ गए थे तो यह औरतों के अधिकारों के लिए लि पीबी शेले की mother-in-law है Mary Wollstonecraft ठीक है यह विलियम ब्लेक ने लिखा है यह वॉल्स्टन क्राफ्ट है यह वॉल्स्टन क्राफ्ट मेरी वॉल्स्टन क्राफ्ट ने लिखी है और विंडिकेशन ऑफ वुमेंस राइट अब यह बताइए पहले यह तीन पॉइंट्स अगर समझ म आए हों तो हम आगे बढ़ें कि सबसे पहले यह बताइए यह तीन पॉइंट्स अगर आपको समझ में आए हों तो मुझे बताइए फ्रेंच रेविलूशन कब हुआ फ्रेंच रेविलूशन से कौन प्रभावित था विलियम ब्लेक ने लिखी सौंग्स ओफ इनोसेंस हां जी यह अगर यह तीन भाई प्रीती ने तो लिख दिया है बाकी लोग भी बता दीजिए अगर यह पॉइंट समझ में आये नहीं आ बार बार अगर आप इसी को पढ़ेंगे तब क्योंकि यह क्वेस्टन अभी मैं आपको इसमें कौन से क्वेस्टन पूछे गया है वह यह आपको बता दूंगे अब चलो बात करते हैं 1794 में यह थे विलियम गॉडविन इन्होंने एक किताब लिखी है हां लास्ट में यह वह एक एक question यह है political justice आपको पता है political क्या आपने इस किताब का नाम सुना है political justice का do you know anything about political justice इस से कौन-कौन प्रभावित था क्या आप जानते हैं रोमेंटिक एज के कौन-कौन से राइटर पॉलिटिकल जस्टिस से प्रभावित थे, बताईए, ये बिट्वीन दा लाइन्स क्वेस्टिन्स होते हैं, पॉलिटिकल जस्टिस किस ने लिखी, ये तो साधारण है, विलियम गॉडविन ने, ये बताईए, पॉलिटिकल का नाम सुना है, विलियम वर्ट्सवत का नाम तो सुना है, या नहीं सुना, विलियम वर्ट्सवत का नाम तो सुना है, पीबी शेले का नाम सुना है, पीबी शेले का नाम सुना है, है न, तो अब इनके बारे में देखो, हाँ, चलिए बात करते हैं, विलियम गॉडविन क विलियम गॉडविन ने एक किताब लिखी पॉलिटिकल जस्टिस अब यह जो पॉलिटिकल जस्टिस जो किताब है इन्होंने किताब लिखी इस किताब से बहुत ज्यादा प्रभावित थे William Wordsworth जो है वो उनके उपर Godwin की philosophy का बहुत असर था और P.B. Shelley बहुत ज़्यादा प्रभावित थे William Godwin से इतने ज़्यादा प्रभावित थे कि वो उनकी बेटी से भी बहुत प्रभावित हो गए थे Godwin की बेटी थी Mary Godwin जिसके साथ Shelley जो है वो भाग गए थे ठीक है और शेले के ससूर थे यह और शेले की सास थी यह तो यह जो William Godwin है इन्होंने लिखी है पॉलिटिकल जस्टिस और पॉलिटिकल जस्टिस वो ने एक anarchist थे वो यह मानते थे वो anarchist का मतलब होता है कि जो किसी भी पॉलिटिकल जस्टिस अभी आपको एक चीज और बताती हूं देखो देखो एक यहां पर यह देखिए इसका ही को है देखो एक है यह Mary Shelley ठीक है यह Mary Shelley जो है यह बेटी है किसकी Godwin कе she is the daughter of Godwin इन्हों ने एक novel लिखा है Frankenstein इन्होंने novel लिखा है Frankenstein ठीक है और इसका subtitle है The Modern Promethuse और The Modern Promethuse यह ये जो नॉवल है डेडिकेट की गई है गौडविन और ये जो नॉवल है इसका प्रीफेस लिखा है पीबी शेले ने इस नौवल का जो प्रीफेस है वो किस ने लिखा है पी बी शेले मैं आपको भी बता रहे हूं कि भाई शेले और यह हां जी अभी लिरिकल बैर यार बीच में ना वो मत करा करो भी मैं सारी चीज में ऐसी नहीं हूं कि बीच बीच में पॉइंट चोड़ दो तुम तो रीना म में मेरी शेले के बारे में यह बताया कि मेरी शेले ने नौवल लिखी है कौन सी फ्रेंकेंस्टीन फ्रेंकेंस्टीन या इसी का ही सब्टाइटल है यह किसको डेडिकेट करी है अपने फादर गॉडविन को और इसका प्रीफेस लिखा है पी बी शेले ने अगर एक बात ब मेरे पास इस समय काफी सारे students दूसरे batches में पढ़ रहे हैं तो मैं हमेशा हरे किसी चीज को समझना है तो बहुत ध्यान से जो मैं कह रही हूं उस चीज को समझो क्योंकि अगर ये आप ये चीज पढ़ रहे हूं देखो मैं आप साफ कह रहे हूं मेरे पास ये paper है और इस paper में ये देखिए ये question है मैं आपको question ही पढ़के बता देती हूं एक question ये है कि ये question frankenstein is a novel written by ये question 2018 dssb tgt का पूछाओ है बताओ किसने लिखा है frankenstein who wrote frankenstein किसने लिखा है बताओ किसने लिखा मैरी शेले अब question इसी में से पूछती हूं चलो इसी में से question पूछती हूं Mary Shelley is the daughter of Mary Shelley is the daughter of Mary Shelley is the daughter of Godwin विलकुल सही yes Mary Shelley is the daughter of Godwin and frankenstein is dedicated to frankenstein is dedicated to Godwin है ना frankenstein तो एक से सारे points हो गए नहीं हो गए एक question हो गया है ना yes Godwin उनके पिताजी है और इसमें अब चलो बात करते हैं हो गए ना यहां तक अब आगे बात करते हैं अब वर्ट्सवर्थ was very much influenced by the French Revolution वर्ट्सवर्थ ने लिरिकल बैलेट्स लिखी 1798 में वर्ट्सवर्थ ने लिखी लिरिकल बैलेट्स ठीक है 1798 में वर्ट्सवर्थ ने जो लिरिकल बैलेट्स लिखी आप इसके बारे में देखिए यह जो लिरिकल बैलेट्स आया यह यह लिरिकल बैलेट्स जो है इसमें 23 पोयम्स और यह जो है एक कोलाइबरेटेड एफ़र्थ है कोलाइबरेटेड एफ़र्थ का मतलब है दो लोगों ने मिलके लिखा है किस किस ने विलियम वर्ट्सवर्थ एंड स्टी कॉल्रेज ठीक है जी इसमें 19 पोयम्स वर्ट्सवर्थ की है और चार पोयम्स कॉल्रेज की है उन्निस जो है वो वर्ट्सवर्थ की है और चार पोयम्स जो है वो किस की है कॉल्रेज की है और यह जो शुरुआ था लिरिकल बैरिट्स की राइम ओफ एंशेंट मेरिनर से होती है राइम ओफ एंशेंट मेरिनर पहली पोयम है और टिंटर्न अबे लास्ट पोयम है यह साधारण से वो क्वेस्टेंस हैं देखें बिलकुल सिंपल है 1798 में 1798 में लिरिकल बैलेट्स बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट इसलिए है क्योंकि इसे माना जाता है Beginning of Romantic Age Romantic Age की शुरुआत जो हुई थी वो किस से हुई थी लिरिकल बैलेट्स से शुरुआत हुई थी 1798 में जब वर्ट्सवत ने और कॉलरिज ने मिलकर ये कलेक्शन निकाला था तो इस कलेक्शन को माना जाता है कि 1798 से ही Romantic Age की शुरुआत हुई यानि कि 1798 जो येर है वो लेंडमार्क येर है क्योंकि इसमें वर्ट्सवत और कॉलरिज ने लिख्या था लिरिकल बैलेड जिसमें 19 पोयम्स जो है वो वर्ट्सवत की हैं चार पोयम्स कॉलरिज की हैं शुरुआत होती है राइम ओफ एंशेंट मेरिनर से और अंत होता है यह पोयम्स जो है यह जो है इसमें बिगनिंग और रोमेंटिक और आपको मैं एक बाब बताओं कि इसमें यह जो एज थी इन दिस एज लिरिक्स वर डॉमिनेंट इस एज में सबसे ज़्यादा जो मजबूत चीज सबसे ज़्यादा जो लिखे गए वो क्या लिखे गए गाने लिरिक लिखे गए तो मैं आपको फिर दुबारा से 1798 के बारे में बता देती हूँ 1798 से शुरुवात मानी जाती है रोमेंटिक एज की क्योंकि 1798 में लिरिकल बैलेड्स आया जिसमें 23 पोयम्स है 19 वर्ट्सवर्थ की 4 कॉलरिज की शुरुवात होती है राइम आफ इंशेंट मेरिनर से और अ प्रादिया कि बता दो कुछ छूटा दो नहीं हूं यहां तक यह नोट कर ले ना वहीं यह भी सारा ठीक है जब पढ़ोगे दुबारा तो फिर उसमें को नहीं होनीच यह दिक्कत एक मिनट फिर अब मैं स्क्रीन चेंज कर दूं अब ही टाइपिंग में थोड़ा सा दिक्कत आ रही होगी तो तेसे धीरे धीरे आप लोग जो पढ़ेंगे वह परफेक्ट हो जाएंगे ठीक है यह आप लोगां लिख लिया अब एक और क्वेश्चन बताओ इसमें से हैं देखो यह लिरिकल बैलेट्स तक हो गया अब यह जड़ा यह वाला देखो बाइरन जो है वह भी एक रोमेंटिक पोयट है और उन्होंने एक चाइल्ड हेरोल्ड जो है वह लिखा है चाइल्ड हेरोल्ड उनके वर्क का नाम है बाइरल्ड के और एक ब्लैक वुड मैगजीन जो है वह आई थी अब मैं आप लोगों को जहां तक यह ना मैं पॉइंट इसको ज़्यादा detail में मैं इसलिए नहीं समझा रही क्योंकि ये younger romantics के point है तो मैं फिर भी आपको बता देती हूँ एक यहां से ये चीज आपको बताती हूँ देखे Byron Byron के बारे में हम बात करते हैं जिनने Lord Byron कहा जाता है Lord Byron Shelley and Keats को younger romantic Lord Byron को कहा जाता है कि Lord Byron ने एक work लिखा child herald और child herald जो है उसमें ही उन्होंने कहा One day I woke up and found myself famous अब मैं आपको थोड़ा सा Byron के बारे में बताती हूँ देखे सबसे पहले हम बात करते हैं ये जो romantic age थी इसके जो कवी है ना इन्हें हम दो भाग में बाटते हैं romantic age के कवी जो हैं वो एक हैं elder romantics जो elder romantics हैं उनमें कौन-कौन आता है elder romantics में आते हैं कॉलरेज एंड साउदे ठीक है और younger romantics में आते हैं कौन Byron Keats एंड शेले तो अब आप मुझे बताएं कि Byron जो है ये भी जो Byron है ये younger romantics में आते हैं और इनको कहा जाता है ये younger romantic है इन्होंने child herald लिखी है poem और इसमें kento one and two और कहते हैं Byron ने ये poem जब लिखी तो Byron इतना famous हो गया कि उसने खुदी कहा one day I woke up and I found myself famous कि एक दिन मैं उठा और मैंने अपने आपको बहुत ही famous जो है वो पाया तो यहां तक कुछ points जो है मैंने romantic age के अब धीरे-धीरे करके शुरू करेंगे पहले मुझे यहां तक बताईए कि अगर यहां तक यह चीजे आप लोगों को जो मैंने points बताए वो points अगर clear है तो मैं अभी आपको जो questions आए वे हैं वो questions अभी लिखके दिखा देती हूं तो आप उसके answers अपने आप आपको खुद पता चल जाएगा whether you learned something or not तो बताईए यहां तक मुझे बताईए कि आपको यह points clear है यह नहीं है अभी मैं आपको इसमें जो questions ही बता देती हूं clear है चलो फिर why wait for questions लेते हैं elder romantics यह है wordsworth, college and saude elder romantics जैसे ही जब romantic age शुरू हुई थी तो जो poets जो बिल्कुल एक समाजिक रीती रिवाजों में यकीन करने वाले थे और जो शुरुवाती poets थे वो यह है wordsworth, college and saude और जो किसी रीती रिवाज को मानने वाले नहीं अपनी शर्तों पर काम करने वाले जो satanic school के जो है satanic school खर बाद में बताऊंगी younger romantics जो थे वो कौन थे यानि कि इनके बाद जो आए वो थे Byron, Keats and Shelley इनके दोनों जो यह romantics थे इनने ना younger एक तो जो लिखना बाद में शुरू करा वो तो ही दोनों की जो मानसिकता है वह बिलखुल अलग थी जो एल्डर romantics है उनकी मानसिकता बिलकुल अलग थी और या यंगर रोमेंटिक से उनकी मानसिकता बिलकुल अलग थी तो हम उसी चीज़ को आगे धी इनको शर्जा गे तो वह अजाएगा क्या कहते हो से अगर सारी चीज एक साथ अंदर लेनी के कोशिश करो तो उल्टी हो जाएगी सारी चीज एक साथ जो है वो नहीं करते हैं एक मिनट रुख जो इसको तो मैं नहीं कर रही है यहां से मैं तुमसे क्वेस्चंस पूछती हूं कि यह मिटा देती हूं और से क्वेस्ट ही देखो मैं अब मेरे हाट में पेपर है और मैं आपको पुछन जो है वह पूच रही हूं मैं देखती हूं कित्ले कृश्चंज के आप रिपते है जवाब दे पाते हूं देखो क्वेस्चं Egypt 2 4 freaking TGT 2018 के पेपर में बहुत नज़ सॅज़िगों sera whenever you are झाज़िछे के उचे किभगी तक हूए हूज हूए हूँ लऑज़िगे के लु़िटे। और भिपके लु़्ट यजपोरिशन उचे केял Кवजचर अड़ हूट झाजब हुभाज थार भाहा हूए, वह हवाह शुऑप- कि अ tu अ, हितम रू और आजाना एली कि एंधों, तलिब त typ लृटबील, हृचा लगात심, जब ही Cald झाल चलो ये चार question के जवाब दो child herald is one of the best work of one of the best works of हाँ जी पता ये question कर ये कर के जब विल्कुल child herald is one of the best works of बिल्कुल सही पहले question का जवाब क्या आएगा yes that is Lord Byron next question who wrote Frankenstein is a novel by Mary Shelley पहले लिख दिया है yes that's by Mary Shelley and the next question is who wrote the rhyme of the ancient mariner rhyme of ancient mariner किस ने लिखी है अभी मैंने आपको बताया था कि उसमें से चार पोयम्स जो है जो चार पोयम्स जो कॉल्रिज ने लिखी है ये जो पोयम है स्टी कॉल्रिज ठीक है वट्सवत ने नहीं लिखी है कॉल्रिज ने लिखी है this poem is written by S.G. कॉल्रिज the next question who said one day I woke up and found myself famous ये किस ने कहा है who said one day I woke up and found myself famous Byron अब बताये now tell me कुछ कुछ समझ में आया very good अब यहां तक क्योंकि आज एक शुरुवात है जरुवत से ज़्यादा ठूसेंगे तो खताम होजा देखे जो ये लिरिकल बैलेट्स है जिसकी शुरुवात जो है the rhyme of ancient mariner से हुई है वो लिरिकल बैलेट्स rhyme of ancient mariner एस्टी कॉल्रिच के लिखी हुए और जो टिंटन अबे है वो वर्ड्सवर्थ के लिखी हुए अब बताओ यहां तक अगर क्लियर है टिंटन अबे इस रिटन बाइव वर्ड्सवर्थ एंड राइम ऑफ एंशेंट मेरिनर इस रिटन बाइ एस्टी कॉल्ड्रिच तो मैं बहुत जादा एक बात है ज्यान जो है उतना ही देना चाहिए जितना दूसरा व्यक्ति एक्सेप्ट है दीरे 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 करके आप लोग को जो भी चहा Хот़करी हो आप मुझे बता ये कर देखना बढ़ा उसलिए ताम कामें कर चीन कर तो आप लोगatamente आप को स्टेप बाइस बढ़ेता है एकदम से कोई चीज को नहीं लेकर चलना है स्टेप बाइस्टेप हाँ जी कुछ फीडबैक दीजे बताइए एक और चीज कहूंगी बर्खा ओके मैं मत लिखना येस मैं लिखो जी मैं मगडर को मैं मत लिखो कि टीचर को ओके नहीं कहा जाता ठीक है तो गला येसमें लिख अच्छा लगेगा कि हम कि अगर यहां तक और लोगों से ऴर पूछा चाहूंगि कि आप लोगों को समझ में आ रहा है या नहीं आ रहा कि आप लोग बताए मैं माई गट दा कंटेंट ऑफ टूदेश्क्लास वेरी वेल तुम यह कह रही थी कि मुझे कुछ नहीं आता अब यह बताओ अब तो नहीं काओगी मुझे कुछ नहीं आता को कर दो फथीक है चलिए मिलते हैं थोड़ी देर में भी लीजिए ठीक है छलो मिलते हैं भी थोडी झाल देर में